नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Errraand News, जहां हम लाते हैं आपको ताजा खबरें और महत्वपूर्ण अपडेट्स। आज की बड़ी खबर आ रही है Odisha से, जहां राज्य कैबिनेट ने कुछ अहम फैसले लिए हैं जो लाखों लोगों को प्रभावित करेंगे। पहली और सबसे बड़ी खबर यह है कि Odisha सरकार ने Ex-Agniveers को एक बड़ा तोहफा दिया है। अब Ex-Agniveers को राज्य की यूनिफॉर्म सर्विसेज यानी पुलिस, फॉरेस्ट, एक्साइज और फायर सर्विस जैसी सेवाओं में ग्रुप सी और डी के पदों पर 10% आरक्षण मिलेगा। ये आरक्षण एक्स सर्विसमैन के लिए लागू आरक्षण से अलग होगा। इसके अलावा Ex-Agniveers को तीन साल की उम्र में छूट और शारीरिक दक्षता परीक्षा से छूट भी दी जाएगी। इससे राज्य में Ex-Agniveers को सरकारी सेवाओं में रोजगार पाने का एक बड़ा मौका मिलेगा। इस फैसले के साथ Odisha सरकार ने अपने Ex-Agniveers के भविष्य को और सुरक्षित करने की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया है। ये नियम 2024 से लागू होंगे और इससे हजारों पूर्व Agniveers को फायदा होगा। अब दूसरी बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। Odisha के Gopalpur Port के विस्तार और विकास के लिए कैबिनेट ने Adani ports and special economic zone limited को पंचानवे परसेंट शेयर ट्रांसफर करने की मंजूरी दे दी है। इससे Gopalpur Port का इंफ्रास्ट्रक्चर और व्यापारिक क्षमता बढ़ेगी। Gopalpur Port वर्तमान में ग्यारह दशमलव चार तीन मिलियन मीट्रिक टन का माल संभालता है और राज्य सरकार को हर साल करोड़ों का राजस्व देता है। अब इस विस्तार से और अधिक रोजगार के अवसर पैदा होंगे और राज्य की आर्थिक स्थिति और मजबूत होगी। तो दोस्तों, ये थी आज की बड़ी खबरें Odisha Cabinet से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।